हेलो दोस्तों, थॉट्स फॉर ग्रोथ चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं James Allen की विश्व प्रसिद्ध पुस्तक As a Man Thinketh का Chapter wise Hindi में समरी। यह पुस्तक 1902 में लिखी गई एवं आज भी यह पुस्तक सेल्फ हेल्प लिटरेचर की जननी मानी जाती है। इस वीडियो में हम लोग इसके पहले अध्याय का hindi audiobook summary देखेंगे। पहले अध्याय में लेखक James Allen विचार एवं चरित्र या थॉट एंड कैरेक्टर की बात करते हैं। लेखक यह बताते हैं कि जैसा इंसान अपने दिमाग में सोचता है वैसा ही वह होता है। यह बात मनुष्य के समूचे अस्तित्व पर लागू होती है। यह उसकी ज़िंदगी की हर स्थिति और हर परिस्थिति पर लागू होती है। इंसान वाकई वैसा ही होता है जैसा वह सोचता है। उसका चरित्र उसके सभी विचारों का महायोग होता है। उसका जीवन उसके सभी विचारों का महायोग होता है। इसलिए अगर आप अपने जीवन को बदलना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको अपने विचारों को बदलना होगा। जब तक आप अपने विचारों को नहीं बदलेंगे तब तक आपका जीवन नहीं बदल सकता है। लेखक कहते हैं कि जिस प्रकार बीज से पौधा उगता है और बिना बीज के कोई पौधा नहीं हो सकता है, इसी तरह विचार ही वह मानसिक बीज है जिसके बिना सक्रियता का पौधा नहीं उग सकता और कर्म का फूल नहीं लग सकता और सुख दुख का फल नहीं मिल सकता। यह हमेशा सच होता है, चाहे हम सोच समझकर कोई काम करें या बगैर सोचे समझे कोई काम करें। लेखक कहते हैं कि कर्म विचार का फूल है। जब तक बीज नहीं होगा तब तक फूल नहीं उग सकता, इसलिए विचार पहले आता है, काम उसके बाद में होता है। अगर आपके मन में कोई विचार आता है और फिर आप उस विचार के अनुरूप काम करते हैं, यानी विचार बीज है और काम उस बीज से उत्पन्न हुआ फूल है, और कर्म के इस फूल से जो फल उत्पन्न होते हैं वे हैं सुख और दुख। इस तरह हम देख सकते हैं कि मनुष्य अपने दिमाग में जिन विचारों के बीज बोता है वह उन्हीं के अनुरूप मीठी या कड़वी फसल काटता है। फसल कैसी होगी यह इस बात पर निर्भर करता है कि आपने कैसे बीज बोए थे। अगर आपने करेले के बीज बोए थे तो आप आम के फलों की उम्मीद कैसे कर सकते हैं। यह सिद्धांत हर व्यक्ति के जीवन पर लागू होता है। अगर आप आम के फल खाना चाहते हैं तो आम के ही बीज बोइए।
लेखक हमें यह कहते हैं कि हमारे मन के विचारों ने हमें बनाया है। हम जो हैं उसे विचार ने बनाया है और ढाला है। यदि किसी इंसान के मन में बुरे विचार होते हैं तो उसके फलस्वरूप कष्ट उसके जीवन में उसी तरह खींचा चला आता है जैसे बैल के पीछे बैलगाड़ी खींची चली आती है। और अगर यदि किसी इंसान के विचार पवित्र और निर्मल होते हैं तो खुशी उसके पास उसी तरह रहती है जिस तरह उसकी छाया रहती है। लेखक कहते हैं कि कारण और परिणाम का यह नियम इस संसार का सबसे महत्वपूर्ण नियम है। यह अटल और अटूट नियम है। कारण और परिणाम का नियम कहता है कि अगर आप किसी बहुमंजिली इमारत से छलांग लगाते हैं तो आप ज़मीन पर गिर जाएंगे। छलांग लगाना कारण था, गिरना परिणाम। कारण और परिणाम का नियम केवल भौतिकी या भौतिक वस्तुओं के संसार में ही लागू नहीं होता, यह विचारों के संसार में भी लागू होता है। जिन लोगों का चरित्र उत्तम और महान रहा है वह संयोग या किस्मत की बात नहीं है। यह तो इसलिए महान रहा क्योंकि उन्होंने सही विचार सोचने की लगातार कोशिश की और नेक विचारों को लंबे समय तक अपने मस्तिष्क में रखा। इस तरह जिन लोगों का चरित्र घटिया और पाशविक होता है वह भी संयोग या किस्मत से नहीं होता है। यह तो घटिया और पाशविक विचार लंबे समय तक सोचते रहने का परिणाम है। लेखक कहते हैं कि इंसान ही खुद को बनाता है, इंसान ही खुद को मिटाता है। विचारों के कारखाने में वह ऐसे हथियार बनाता है जो उसे नष्ट कर देते हैं। दूसरी ओर वह ऐसे औजार भी बनाता है जो उसके लिए खुशी, शक्ति और शांति के दैवी महल बना सकता है। सही विचार चुनने और उन पर सही तरीके से काम करने पर मनुष्य उस दैवी पूर्णता की ओर बढ़ता है जिस तक पहुंचने के लिए उसे इस संसार में भेजा गया था। और गलत विचार चुनने और गलत विचार पर अमल करने से मनुष्य पशु के स्तर तक नीचे गिर जाता है। एक बात पूरी तरह स्पष्ट है, हर स्थिति और परिस्थिति में इंसान ही अपनी तकदीर बनाता है और अपने जीवन को अपने विचारों के सांचे में ढालता है। लेखक कहते हैं कि इंसान अपने विचारों का स्वामी होता है। वह अपने चरित्र का सांचा खुद गढ़ता है और इस तरह वह अपनी परिस्थितियों, परिवेश तथा तकदीर का निर्माण करता है। आपके जैसे विचार होंगे वैसा ही आपका चरित्र होगा और जैसा आपका चरित्र होगा वैसी ही आपकी परिस्थितियां होंगी। यानी अगर आप अपनी परिस्थितियों से संतुष्ट हैं तो आपको अपने विचारों को बदलने की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरी तरफ अगर आप अपनी परिस्थितियों से संतुष्ट नहीं हैं तो इसका मतलब है कि आपको अपने विचारों को बदलने की ज़रूरत है, क्योंकि उन्हें बदलने के बाद ही आपको अपनी मनचाही परिस्थिति मिल सकती है।
इंसान में शक्ति, बुद्धि और प्रेम का वास है। वह अपने विचारों का स्वामी है, इसलिए हर स्थिति की कुंजी उसी के हाथ में है। उसके भीतर वह कायाकल्प करने वाली शक्ति है जिसके जरिए वह जैसा चाहे वैसा बन सकता है। इंसान खुद को अपने मनचाहे सांचे में ढाल सकता है और यह काम वह एक पल में कर सकता है जब वह अपने विचारों या मानसिकता को बदलने का निर्णय ले। लेखक कहते हैं कि इंसान हमेशा स्वामी होता है, सबसे कमज़ोर और हीन अवस्था में भी, लेकिन कमज़ोर और हीन अवस्था में वह मूर्ख स्वामी होता है जो अपने घर का खराब संचालन करता है और अपने ही हाथों घर में आग लगा लेता है। दूसरी तरफ जब इंसान अपनी स्थिति के बारे में सोच विचार करता है और अस्तित्व के नियम यानी विचार के नियम पर मेहनत से चलता है तो वह समझदार स्वामी होता है। यह समझदार स्वामी अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके अपनी ऊर्जा को दिशा देता है और अपने विचारों को लाभकारी क्षेत्रों में लगाता है, जिससे उसे सुखद परिणाम मिलते हैं। इस स्थिति में मनुष्य चेतन स्वामी बन जाता है, लेकिन मनुष्य ऐसा तभी बन सकता है जब वह अपने भीतर विचार के नियम खोज ले। यह खोज पूरी तरह से अमल, आत्मविश्लेषण और अनुभव पर निर्भर करता है। इंसान भी अपने अस्तित्व से जुड़ी हर सच्चाई खोज सकता है, शर्त सिर्फ इतनी है कि उसे अपनी आत्मा की खान में गहराई से खुदाई करनी होगी और इस काम में लगन से जुटे रहना होगा। इस तरह खुदाई करने के बाद उसे इस सच्चाई का पता चलेगा कि वह अपने चरित्र का निर्माता है, अपने जीवन का सांचा उसी ने बनाया है और वही अपनी तकदीर लिख रहा है। इस तरह देखने पर उसके सामने बिना किसी शक से यह साबित हो जाएगा कि उसे अपने विचारों पर नज़र रखनी चाहिए, उन्हें नियंत्रण करना चाहिए और बदलना चाहिए, क्योंकि उसके विचारों का उस पर, दूसरों पर, उसकी ज़िंदगी तक परिस्थितियों पर कितना गहरा असर हो रहा है। इंसान को यह जांच पड़ताल धैर्य से करनी चाहिए, उसे कारण और परिणाम के नियम के दृष्टिकोण से इस पर विचार करना होगा। अगर वह अपने विचारों को पहचान लेगा, नियंत्रित कर लेगा और बदल लेगा तो उसे सा, उसके सामने यह साबित हो जाएगा कि वह सचमुच अपने चरित्र का निर्माता है, अपने जीवन का शिल्पी है और अपने तकदीर का स्वामी है। उसे यह पता चल जाएगा कि उसके जीवन की हर घटना, चाहे वह कितनी ही छोटी क्यों न हो, आत्मज्ञान हासिल करने की साधना है। इसी से समझ, बुद्धि और शक्ति मिलती है। दैवी नियम भी इसी दिशा में संकेत करता है कि जो खोजता है वह पाता है, जो द्वार खटखटाता है उसके लिए द्वार खुल जाता है। धैर्य, अभ्यास और सतत संकल्प से ही मनुष्य ज्ञान के मंदिर में दाखिल हो सकता है। दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के लिए, तब तक आपका दिन शुभ हो।